हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है और आज हम बनाएंगे बिल्कुल बाजार जैसा चटपटे और क्रिस्पी गोबी मंचूरियन। इसके लिए हम गोभी लेंगे। यहाँ मैंने गोभी को मीडियम साइज में छोटे टुकड़ों में कट कर ली हूँ और आप देख सकते हैं गोभी एकदम ताज़ा और फ्रेश है। गोभी को हम एक से दो बार अच्छे से पानी में धो लेंगे और अब यहाँ मैंने एक सॉस पैन में पानी गर्म होने के लिए दी थी। हम इसमें हाफ टी स्पून नमक डालेंगे। नमक डाल करके हम पानी को अच्छे से बॉईल होने देंगे और आप देख सकते हैं गोभी को यहाँ मैंने अच्छे से धो लिया है और इसका एक्स्ट्रा पानी भी निकल गया है। तो अब हम बॉईल पानी में गोभी डालेंगे और गोभी डाल करके हाई फ्लेम पे गोभी को हम पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पे नमक के साथ अच्छे से बॉईल होने देंगे या उबलने देंगे और हम इस टाइम पे गोभी को अच्छे से पानी में डुबो देंगे। और हम इस प्रोसेस को और जल्दी करने के लिए आप इसे ढक करके भी बॉईल कर सकते हैं। पाँच मिनट हो गए हैं और आप देख सकते हैं गोभी हमारे अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब हम क्या करेंगे कि गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और गोभी को पानी में से छान लेंगे, जिससे इसका पानी और गोभी अलग हो जाएंगे। और आप देख सकते हैं मैंने गोभी को अच्छे से छान लिया है। तो अब हम इसे ठंडा होने देंगे। जब तक गोभी हमारा ठंडा हो रहा है तब तक हम आगे का प्रोसेस कर लेते हैं। और अब हम एक दूसरा बर्तन लेंगे और इसमें 50 से 60 ग्राम मैदा डालेंगे। यहाँ मैंने छोटे वाली कटोरी से एक कटोरी मैदा ली हूँ और इसमें एक चम्मच भर के काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। और अब हम इसमें दो बड़े चम्मच कॉर्नफ्लोर डालेंगे, हाफ टी स्पून या स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। और अब हम इन सभी इंग्रेडिएंट को अच्छे से मिक्स कर कर लेंगे। आप चाहे तो इसे और ज़्यादा क्रिस्पी और कुरकुरा बनाने के लिए एक से दो चम्मच चावल का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। और आप और आप देख सकते हैं हमारा ड्राई इंग्रेडिएंट अच्छे से मिक्स हो गया है। और अब हम एक इस तरीके का दूसरा बर्तन लेंगे और इसमें बॉईल किए हुए गोभी डालेंगे। और अब हम इसके ऊपर वो ड्राई पाउडर ऐड करेंगे। हम इसे चम्मच से दो चम्मच डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और आप देख सकते हैं पाउडर का कोटिंग गोभी के ऊपर बहुत बढ़िया हो गया है। हम इसे इस तरीके से ऊपर से नीचे की तरफ उछालते हुए इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा पानी छिड़केंगे। पानी डाल करके हम इसे फिर से एक बार पाउडर इसके ऊपर डालेंगे और फिर से हम गोभी को अच्छे से ऊपर से नीचे की तरफ मिक्स कर लेंगे, जिससे आपके गोभी में मैदे और कॉर्नफ्लोर का बहुत ही बढ़िया कोटिंग हो जाएगा। यहाँ मैंने मैदे को अच्छे से मिक्स कर ली हूँ गोभी में और ये देखिए गोभी का कलर भी बहुत अच्छा सा लाल हो गया है। तो सेम तरीके से हम थोड़ा सा पानी और ड्राई इंग्रेडिएंट इसके ऊपर डाल करके गोभी को अच्छे से हम मैदे से कोट कर लेंगे। आप चाहें तो इसका बैटर भी बना सकते हैं, लेकिन बैटर से गोभी हमारे बिल्कुल उस तरीके से मार्केट स्टाइल क्रिस्पी नहीं बनेंगे। और आप इसे और ज़्यादा कलरफुल बनाने के लिए रेड फूड कलर का भी यूज़ कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं यहाँ मैंने सारे ड्राई इंग्रेडिएंट गोभी के ऊपर डाल करके इसे अच्छे से एक बार फिर से मिक्स कर ले रही हूँ। और गोभी हमारे फ्राई करने के लिए बिल्कुल रेडी है। तो यहाँ मैंने कढ़ाई में तेल गरम होने के लिए रख दी हूँ और आप देख सकते हैं तेल हमारा अच्छे से गरम हो गई है। तो गैस का फ्लेम इस टाइम पे यहाँ मैंने हाई रखी हूँ और हाई फ्लेम पे हम इसमें एक एक करके सारी गोभी डालेंगे। इस तरीके से हम 25 से 30 सेकंड के लिए गैस का फ्लेम हाई रखेंगे और हाई फ्लेम पे गोभी को हम फ्राई करेंगे और फिर हम इसे मीडियम फ्लेम पे अच्छे से फ्राई करेंगे, जिससे गोभी हमारे अंदर तक पकेगी और इसका ऊपर वाला लेयर बहुत ही क्रिस्पी और क्रंची बनेगा। 20 से 25 सेकंड हो गए हैं तो गोभी को अब हम इसे अच्छे से पलटते हुए दूसरे तरफ से भी सेक लेंगे या फ्राई कर लेंगे। और आप देख सकते हैं कश्मीरी रेड चिल्ली पाउडर से ही गोभी का कलर बहुत ही बढ़िया आ गई है। तो आप इस तरीके से गोभी मंचूरियन एक बार ज़रूर बना के देखें, आप पुराना तरीका भूल जाएंगे और इसे बनाना भी बहुत आसान है। और ये आप इसे इस तरीके से फ्राई करके 2 से 3 दिन के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं। और हमारे क्रिस्पी गोभी के मंचूरियन फ्राई हो गए हैं तो हम इसे ऑयल में से निकाल लेंगे। और ये लीजिए हमारे क्रिस्पी गोभी के पकौड़े बनके तैयार हो गए हैं। आप इसके ऊपर सिर्फ चाट मसाला डालकर इसे चटनी सॉस किसी के भी साथ खा सकते हैं। और अब हम बचे हुए गोभी को भी अच्छे से कढ़ाई में उलटते पलटते फ्राई कर लेंगे। और आप देख सकते हैं मैंने सारे गोभी के पकौड़े अच्छे से फ्राई कर ली हूँ। और मंचूरियन बनाने के लिए यहाँ मैंने सब्जियों को बिल्कुल बारीक और महीन काट ली हूँ। तेल में हम सबसे पहले बारीक कटे हुए लहसुन डालेंगे और लहसुन डालकर हम इसे अच्छे से 20 से 25 सेकंड के लिए अच्छे से तेल में पका लेंगे। लहसुन डालने से मंचूरियन का फ्लेवर ऑयल में बहुत ही अच्छे से आएगा। तो आप सबसे पहले लहसुन ही डालें और इस टाइम पे आप चाहे तो ग्रीन चिल्ली भी बारीक कटी हुई ऐड कर सकते हैं। और अब हम इसमें बारीक कटे हुए प्याज डालेंगे।
और गैस का फ्लेम हाई कर लेंगे, जिससे हमारे सारी सब्जियां जल्दी से भुन जाएगी और उसका क्रंच बना रहेगा। और आप देख सकते हैं प्याज भी हमारे अच्छे से भुन गई है। तो अब हम इसमें बारीक कटे हुए हरी मिर्च ऐड करेंगे और इसे भी हम अच्छे से चलाते हुए भून लेंगे। और इसमें बारीक कटे हुए बीन्स डालेंगे। यहाँ मैंने बीन्स का यूज़ किया, आप चाहें तो स्प्रिंग ऑनियन का भी यूज़ कर सकते हैं। और बीन्स डालकर हम इसे भी हाई फ्लेम पे ही अच्छे से चलाते हुए 20 से 25 सेकंड के लिए भून लेंगे।
और बारीक कटे हुए गाजर ऐड करेंगे। गाजर को भी हम इसे भी अच्छे से चलाते हुए 20 से 25 सेकंड के लिए भून लेंगे। और अब हम इसमें शिमला मिर्च ऐड करेंगे और इसे भी हम अच्छे से सारी सब्जियों के साथ मिक्स कर लेंगे। और यहाँ मैंने गैस का फ्लेम हाई रखी हूँ, जिससे सारी सब्जियाँ हमारे इंस्टेंट और जल्दी पकेंगे। इस रेसिपी को और ज़्यादा हेल्दी बनाने के लिए आप इसमें अपने पसंद के भी सब्जियाँ ऐड कर सकते हैं। सब्जियाँ हमारे और अच्छे से पके इसके लिए हम इसमें एक चौथाई चम्मच नमक डालेंगे, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे और मसालों को हम सब्जी में अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। और इस टाइम पे गैस का फ्लेम मीडियम कर लेंगे, नहीं तो सब्जियां आपकी जल सकती हैं। और मीडियम फ्लेम पे हम इसे पकने देंगे।
रेसिपी को बनाने के लिए आज हम सोया सॉस, चिल्ली सॉस का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करेंगे, फिर भी हमारी रेसिपी बिल्कुल बाज़ार और मार्केट स्टाइल बनेगी। तो इस रेसिपी को आप इंस्टेंट बनाने के लिए इस तरीके का वेजिटेबल मंचूरियन मसाला बाज़ार में आपको ईज़िली मिल जाएगा। तो चलिए इसी से आज हम इंस्टेंट और झटपट से मंचूरियन बनाते हैं। तो इसके लिए हम एक बर्तन लेंगे और इसमें सारे के सारे पैकेट के मसाले इस बर्तन में डालेंगे। और अब हम इसमें आधे कप पानी ऐड करेंगे। पानी डाल करके हम इसे अच्छे से स्पून या चम्मच से मिक्स कर लेंगे। यहाँ मैंने नॉर्मल रूम टेम्परेचर का पानी यूज़ की हूँ, आप भी नॉर्मल पानी का ही यूज़ करें। और आप देख सकते हैं हमारा मंचूरियन मसाला बहुत जल्दी पानी में अच्छे से मिक्स हो गई है। और अब हम सब्जियां में एक से डेढ़ चम्मच विनेगर ऐड करेंगे। विनेगर डालकर हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम मंचूरियन मसाले वाले पानी को डायरेक्ट सब्जी में डालेंगे और गैस का फ्लेम हाई कर लेंगे और हाई फ्लेम पे सब्जियों के साथ इस ग्रेवी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और आप देख सकते हैं ग्रेवी हमारी काफ़ी थिक हो गई है। तो हम इसमें हाफ कप और पानी डालकर इसे एक मिनट के लिए हाई फ्लेम पे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और आप चाहें तो ग्रेवी वाली मंचूरियन बनाने के लिए और भी ज़्यादा पानी ऐड कर सकते हैं। और अब हम ग्रेवी में दो चम्मच टमाटर सॉस या केचप डालेंगे और केचप डालकर हम इसे एक बार फिर से अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे।
और अब हम इसमें फ्राई किए हुए गोभी डालेंगे। यहाँ मैं DryManchurian बना रही हूँ, इसलिए हम इसमें सारे फ्लावर ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे, नहीं तो हमारे गोभी बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाएंगे। और चलिए हमारे इंस्टेंट मार्केट स्टाइल चटपटे हेल्दी और टेस्टी gobi manchurian तैयार हो गए हैं। तो हम इसे फटाफट से प्लेट में गर्मा-गर्म सर्व कर लेंगे। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी और हेल्पफुल लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक शेयर करें। मैं आप सभी के लिए ऐसे ही इजी और इंस्टेंट रेसिपी लाती रहूँगी। आप इस तरीके से बनाएं और घर में बच्चे हो या बड़े हो सभी को बहुत पसंद आएगी। और आपके मेहमान हो तो वो तो आपकी तारीफ़ करते खुद को रोक नहीं पाएंगे। और आप देख सकते हैं बाज़ार जैसा हमारा टेस्टी ड्राई gobi manchurian बनके तैयार हो गई है। तो चलिए मिलती हूँ मैं आप सभी के साथ एक और नए रेसिपी में।